नमस्कार दोस्तों, welcome to knowledge ABC. मैं हूं निखिल और हम लोग class 9 Science का जो लास्ट चैप्टर है improvement in food resources पढ़ रहे थे और इस वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे Fish Production के बारे में। तो चलिए डिटेल में इसमें पढ़ते हैं कि Fish Production ऐसे आखिर कैसे किया जाता है, इसके क्या क्या मेथड है और कहाँ कहाँ से हमें Fish Production ले सकते हैं। तो Fish as Food, तो फिश का प्रोडक्शन हम लोग करते ही क्यों है? फिश का प्रोडक्शन हम लोग करते हैं या तो हम लोग नेचुरली फिश को पकड़ के लाएं या फिर हम लोग आर्टिफिशियली तरीके से फिश का प्रोडक्शन करें। आखिर करते हैं क्यों है? फिश का प्रोडक्शन किया जाता है as a good source of protein, खाने के लिए यूज किया जाता है, एज ए फूड यूज किया जाता है और ये सबसे बेस्ट सोर्स हो जाता है प्रोटीन का। ओके, अब देखिए, अब फिश का प्रोडक्शन तो कर लिए फूड के लिए, ओके, लेकिन ये फूड फिश दो टाइप्स के हो जाते हैं। लेकिन फिश का जो कंसेप्ट है Fish Production, इसके अंदर दो तरह के आ जाते हैं। एक तो, तो हो गया कि प्योर फिश, जो आप लोग फिश देखें, जैसे कि आप यहाँ पे फिगर में देख सकते हैं, ये हो गया प्रॉपर फिश, ओके, ये भी एज ए Fish Production में आ जाता है, फिश है तो Fish Production में आ गया। और दूसरा कैटेगरी हो जाता है shell fish such as prawn and molasses, ठीक है। प्रॉन्स आप देखे होंगे, जिसको हम लोग ये झींगा मछली कहते हैं, और दूसरा हो गया मोलासेस, मोलासेस जिसको हम लोग घोंगा कहते हैं, इसे भी खाने में उपयोग किया जाता है। लेकिन ये प्रॉपर फिश नहीं होते हैं, फिश के कैटेगरी में ये नहीं आते हैं, लेकिन एज ए Fish Production में इसको भी इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। तो जो भी हमें वाटर से हमें एज ए लिविंग थिंग्स के रूप में मिलता है, तो उसमें फिश हो गया, प्रॉन्स हो गया, मोलासेस हो गया, वो सारे कैटेगरी को हमें एज ए Fish Production के अंतर्गत लेते हैं। लेकिन ट्रू फिश ये नहीं कहलाते। ट्रू फिश आप जो प्रॉपर फिश देखते हैं, टूना फिश हो गया, रेहू फिश हो गया, वो ट्रू फिश के अंतर्गत आते हैं। तो इसीलिए इसको दो कैटेगरी में बांटा गया है, एक फाइन ट्रू फिश, ओके, जो आप नॉर्मल फिश देख सकते हैं ये वाला, और दूसरा हो गया कि सेल फिश, जिसमें एक कवच होता है। सेल फिश मतलब कि एक हल्का सा उसके ऊपर लेयर लगा रहेगा, तो जैसे कि प्रॉन्स हो गया, उसके ऊपर एक हल्का लेयर होता है, घोंघा हो गया, उसके ऊपर एक शेल का लेयर होता है, तो इसको सेल फिश के नाम से जाना जाता है, जिसमें प्रॉन्स हो गए, मेनली मोलासेस हो गया, ये दोनों इसमें आ जाते हैं। ओके, अब हम लोग फिश को ऑब्टेन कहाँ से करेंगे, कहाँ से लाएंगे फिश को, ठीक है। तो दो दो तरीका है जहां से हम लोग फिश को ला सकते हैं। पहला चीज, या तो नेचुरल सोर्स से हम उसे कैप्चर करके ले आए, ठीक है, कोई भी नेचुरल सोर्स है, जैसे कि सी सी है, समुद्र है, उसमें से गए, जाल डाले और वहां से लेके आ गए। जैसे कि आप, आप फोटो में देख सकते हो, इस आदमी ने, ये नदी है, या फिर आप नदी का एग्जाम्पल ले लो, या फिर आप आ, समुद्र का एग्जाम्पल ले लो, बट नेचुरल सोर्स होना चाहिए जहां पे फिश हो, वहां पे आप प्रॉपर जाल डालो इस तरह से, और वहां पे जो फिश कैप्चर होगी उसका आप Fish Production ले सकते हो। एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका होता है फिश कल्चर करना। फिश कल्चर करना के मतलब कि आर्टिफिशियल अगर हम लोग पॉन्ड बनाते हैं, उसके अंदर फिश छोटे बच्चे को डालते हैं, फिश के बच्चों को डालते हैं, वो धीरे धीरे बड़ा जब हो जाता है तब उसको वहां से निकाल लेते हैं, तो इसको हो गया आर्टिफिशियली प्रोड्यूस करना, और इसको कहेंगे फिश कल्चर फिशिंग, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आर्टिफिशियल पॉन्ड बनाया गया है और इसमें फिश है काफी सारे, और इसको फिर जाल डाल के निकाला जाएगा, तो फिर इसको कहेंगे आर्टिफिशियल फिशिंग। कैप्चर फिशिंग मतलब नेचुरली अगर हम कहीं से कैप्चर करके लाते हैं तो उसको कैप्चर फिशिंग कहेंगे, और कल्चर फिशिंग मतलब कि कहीं पे पर्टिकुलर उसको ग्रोथ कराया गया, पाउंड में उसका ग्रोथ कराया गया, ठीक है। ये तो हो गया कि कैटेगरी कहाँ कहाँ से हम लोग फिश को ले सकते हैं, लेकिन इसका पूरा जो डिवीजन होता है, फिश का जो डिवीजन होता है, फ्रेश वाटर फिश और सी वाटर फिश, ठीक है, मरीन फिश और फ्रेश वाटर फिश के कैटेगरी में इसको बांटा जाता है, समुद्री मछली और साफ पानी की मछली, ठीक है। तो इसी बेसिस पे आगे इसका डिवीजन होगा। अब हम लोग बात करेंगे, जैसे कि मैंने बताया, मेरीन फिश के बारे में। मेरीन फिश का मतलब हो जाता है कि जो कि हमें खारे पानी से, मतलब कि समुद्र से जो मिलने वाला जो मछली है, वो जो फिशेस हमें मिलते हैं उसको हम लोग मेरीन फिश के कैटेगरी में डालते हैं। अगर इंडियन मेरीन फिश की अगर हम लोग बात, इंडियन जो कोस्ट लाइन की बात करें, समुद्र की बात करें, तो 7500 किलोमीटर का इंडिया का कोस्ट लाइन है। आप यहाँ पे मैप में देख सकते हो, गुजरात के कोस्ट से पूरा लेते हुए पूरा कन्याकुमारी होते हुए फिर यहाँ तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा लेते हुए वेस्ट बंगाल तक हमारा कोस्ट लाइन आता है, जहाँ से सभी कोस्टों पे हमें fish production आराम से मिलता है। काफी रिच है इंडिया, यहाँ पे फिश का प्रोडक्शन काफी अच्छा होता है, यहाँ से मरीन फिश हमें काफी अच्छे क्वालिटी के मिल जाते हैं। आप पॉपुलर कुछ नेम जान लेते हैं कि मरीन फिश के कुछ नाम क्या क्या हो जाते हैं, तो पॉम्फ्रेट हो जाते हैं, माकरेल हो गया, टूना फिश हो गया, सार्दीन फिश हो गया, बॉम्बे डक, ये सब मेनली वैरायटी है जो इंडिया के कोस्ट पे मिलते हैं। ये सारे मरीन फिश की कैटेगरी में आ जाते हैं। ओके, अब हम लोग कुछ और इसके बारे में जानते हैं कि जो मरीन फिश है इसको पकड़ा कैसे जाता है। तो स्पेशल तरह का जो इसके फिशिंग बोट होते हैं जिससे इसको पकड़ा जाता है। बड़े बड़े शिपिंग बोट होते हैं, ये समुद्र में जाते हैं, और कुछ लोकल मछुआरे भी होते हैं वो भी जाते हैं। लेकिन जो अगर लार्ज स्केल पर प्रोडक्शन करने के लिए बड़े बड़े शिपिंग बोट होते हैं वो जाते हैं समुद्र में से कैच करके लाते हैं। अच्छा, अब ये पता कैसे चलेगा कि किस एरिया में ज्यादा फिश है, किस एरिया में कम फिश है, तो किस एरिया में जाने पे ज्यादा हमें बेनिफिट मिलेगा। तो इसमें हम लोग सैटेलाइट का और इको साउंडर का उपयोग करते हैं। तो सैटेलाइट के उपयोग करने से हमें ये पता चल जाता है कि किस एरिया में ज्यादा फिश है, फिर उसी एरिया में शिपिंग बोट जाती है और फिश कैप्चर करके लाती है। तो ये तरीका होता है। और इको साउंडिंग का मतलब हो गया कि इको करके जो इको साउंड होता है, साउंड गया टकरा के जो वापस आया, तो उसके तरीके से भी हम लोग इसको पता करते हैं कि किस एरिया में ज्यादा फिश है, तो इस कारण सुविधा होता है और फिश का प्रोडक्शन वहां से हम लोग लेते हैं, ठीक है। अब कुछ फिश के, मैरीन फिश के जहां तक बात हो रही है, तो कुछ जो ट्रू फिश की तो बात हो गई, अब कुछ अदर वैरायटी के भी जो होते हैं, जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया था कि प्रॉन्स हो गए, मोलासेस हो गए, तो इनका भी प्रोडक्शन लिया जाता है, ठीक है। तो जितने चीजें समुद्र से हमें मिलते हैं एडिबल हो गया, तो वो सारे मैरीन फिशरी के अंदर में ही आ जाते हैं, ठीक है। तो इसमें हो गया fine fishes like mullet, bhetki and pearl spot, ये सब फाइन फिशेस में हो गया, तो नॉर्मल फिश कैटेगरी हो गया। उसके बाद सेल फिश की कैटेगरी आ जाती है। सेल फिश मैंने जैसे कि बताया कि उसके ऊपर एक कवच होता है, जो कि प्रॉन्स हो गया, मोलासेस हो गया, ओएस्टर हो गया, ठीक है, जिसमें मोती निकलता है, ओएस्टर जो घोंघा कहते हैं वो ओएस्टर हो गया। फिर जो प्रॉन हो गया, प्रॉन मतलब कि हो जाता है झींगा मछली, तो वो सब हमें मिल जाता है। इसके साथ साथ सी वीड्स का भी हम लोग निकालते हैं समुद्र से, जिसको खाने में उपयोग होता है। सी वीड्स एक तरह के छोटे प्लैंकटन्स टाइप के होते हैं, छोटे जीव होते हैं, तो कभी कभी नंगी आंखों से नहीं भी दिखते हैं, लेकिन वो कॉलोनीज में रहते हैं, काफी बल्क मात्रा में एक साथ निकाले जाते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज हो गया। ओएस्टर का प्रोडक्शन मीट के लिए तो किया ही जाता है, मतलब कि खाने इडिबल प्रोडक्शन के लिए तो किया जाता है, ओएस्टर का प्रोडक्शन मोती के लिए भी किया जाता है, इसमें मोती भी निकलता है, ठीक है। तो ओएस्टर का प्रोडक्शन इसके लिए भी किया जाता है, इकोनॉमिक बेनिफिट इसका डबल हो जाता है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे mariculture की। अब बात ये हो जाती है कि जितना भी अगर हम लोग फिश का प्रोडक्शन सैटेलाइट के थ्रू, इको साउंडर के थ्रू हम लोग लोकेट कर करके फिश का प्रोडक्शन, लेकिन इसका डिमांड इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा फीड कराना है पब्लिक को कि कभी कभी ये हो जाता है कि फिश का मिल नहीं पाती है, समुद्र में भटकते रहते हैं, लेकिन हमें प्रॉपर जगह नहीं मिल पाती जहाँ पे लार्ज स्केल में फिश हमें मिले। फिश का जो पॉपुलेशन वो धीरे धीरे कम होते जा रहा है। तो इसके लिए आर्टिफिशियली मैरीन कल्चर किया, mariculture किया था। mariculture का मतलब हो गया कि यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं इस फोटो में एक प्रॉपर समुद्र का इलाका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं उसमें एक एक्स्ट्रा का स्ट्रक्चर बनाया गया है, ठीक है, और इसमें मैरीन वाटर है, ठीक है, जो समुद्र का पानी है यही पानी इसमें है, लेकिन इसमें आर्टिफिशियली कल्चर जैसे कि पॉन्ड बना के इनलैंड में, अगर जो लैंड वाला एरिया है वहां पे क्या करते हैं, पॉन्ड बनाते हैं, फिर उसमें अपना जो फिश का जो छोटे बच्चे हैं उसको डालते हैं, फिर वो जैसे जैसे बड़ा होता है फिर वहां से हम लोग फिश प्रोडक्ट करते हैं। तो सेम प्रोसेस यहाँ पे क्या आता है, लेकिन ये समुद्र वाले पार्ट में क्या आता है, यहाँ पे समुद्र का पानी ले लिए, क्योंकि इस समुद्र वाले जो फिश है वो मेरीन फिश है, वो खारे पानी की ही फिश है, वो फ्रेश वाटर में जिंदा नहीं रहेगी, ठीक है। तो ये समुद्र वाला पानी ले लिए और इसमें हम छोटे बच्चे डालेंगे फिश के, और फिर वहां से इसको जब ग्रोथ हो जाएगा तो फिर यहाँ से प्रोडक्शन लेंगे। तो ये एक तरह से समुद्र में जाके एक पार्टिकुलर स्ट्रक्चर बना के वहां से अगर हम लोग फिश का पूरा प्रोडक्शन लेते हैं तो इस पूरे प्रैक्टिस को कहेंगे mariculture, ठीक है। तो ये mariculture का कंसेप्ट हो जाता है। अब हम लोग मैरीन फिश फिश की बात कर लिए, मैरीन फिश mariculture कैसे होता है। अब हम लोग इनलैंड फिशरी की बात करेंगे। तो मैरीन फिश में जो होती है जितनी मछली होती है वो खारे पानी की मछली होती है, जैसे कि समुद्र खारा है उसमें नमक की मात्रा, वो मछलियाँ नॉर्मल पानी में जिंदा नहीं रह पाएंगी, और जो नॉर्मल पानी जो फ्रेश वाटर होता है जिसमें नमक नहीं होता वो मछलियाँ समुद्र में जिंदा नहीं रह पाएंगी। तो दोनों तरह की मछलियों में अंतर होता है, ठीक है। तो अब हम लोग जो इनलैंड फिशरी की बात करेंगे, यहाँ पे खारा पानी नहीं होगा, यहाँ पे जो पानी होगा वो फ्रेश वाटर होगा, या तो रिवर का पानी हो सकता है, या फिर एक कैनाल का पानी हो सकता है, या फिर कोई पॉन्ड हो, कोई तालाब हो, इस तरह का पानी कोई हो सकता है, ठीक है। अब फ्रेश वाटर सोर्सेज में कौन कौन सा हो जाएगा, कैनाल, पॉन्ड, रिजर्वायर, रिवर, जैसे मैंने बताया ये सब हो जाएगा, ठीक है। ब्रैकिश वाटर रिसोर्सेज भी होता है, where sea water and fixed water mix together such as estuaries, lagoons are also important for fish reservoir, ठीक है। तो लैगून और एस्चुरीज जहाँ पे नदी जाके समुद्र से मिलती है तो वहां पे हाई कुछ मात्रा में समुद्र का ही पानी आ जाता है, कुछ मात्रा ज़्यादा मात्रा में तो रिवर का ही पानी होता है, तो वहाँ का जो इकोसिस्टम बनता है वो भी Fish Production के लिए काफ़ी अच्छा, काफ़ी छिछला पानी होता है, काफ़ी गहराई नहीं होती एस्चुरीज में, तो उसके कारण से वहाँ पे Fish Production भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। उसके बाद जो रिजर्वायर होते हैं वहाँ पे भी हम लोग फिश का प्रोडक्शन लेते हैं, पॉन्ड्स पे तो लेते ही हैं, मेनली पॉन्ड्स में ही लिया जाता है इनलैंड फिशरी का। अब हम लोग बात करेंगे Composite Fish Culture की। Composite Fish Culture का मतलब क्या होता है? ये मेनली इनलैंड में यूज किया जाता है, आर्टिफिशियली यूज किया, कोई पॉन्ड बना दिए, इस कंसेप्ट को समझना है, कोई पॉन्ड बना दिए जहां पे पांच छह डिफरेंट वैरायटी के फिश डाल दिए, ठीक है, डिफरेंट वैरायटी के फिश डाल देंगे और वो फिश ऐसे होते हैं कि जो आपस में नहीं लड़ेंगे, आपस में एक दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, आपस में उनका खाना भी डिफरेंट होगा। तो उस वैरायटी अगला हम एक ही पॉन्ड में ढेर पांच छह वैरायटी का फिश डाल दिए, उनका खाना भी डिफरेंट डिफरेंट डाल रहे हैं, तो जो जिसका खाना है वही खाएंगे, एक दूसरे पे हमला भी नहीं करेंगे, एक दूसरे को भी नहीं खाएंगे। इस कारण से हमें एक साथ ढेर सारे अमाउंट में फिश निकल जाएगा। मतलब कि जैसे हम लोग जो मिक्स्ड फार्मिंग करते थे वही चीज है यहाँ पे Composite Fish Culture. वहां पे प्लांट कर लेते थे, यहाँ पे फिश लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाता है फिश कल्चर। अब इसका कुछ एग्जाम्पल अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे हो जाएगा katla are the surface fish. यहाँ पे दो चार फिश का नाम है वो आप पहले जान लीजिए, जैसे कतला फिश हो गया, ठीक है, रेहू फिश हो गया, मृगाल या कॉमन क्रैब फिश हो गया और ग्रास क्रैब फिश हो गया, ठीक है। तो जैसे कतला फिश है ये सरफेस फीडर होते हैं। सरफेस फीडर का मतलब क्या हो गया कि जो सरफेस पे जो उस पे जो खाना मिलेगा वो उसको खाएगा, ठीक है। तो इसका जोन अलग हो गया, ये हमेशा सरफेस पे बैठ के खाएगा। उसका रेहू की अगर हम लोग बात करें तो ये मिड जोन में जाके पॉन्ड के जो मिड जोन होता है, ना तली ना सरफेस, बीच वाला एरिया में जो उसको खाना मिलता है वहां से ये खाता है, ठीक है। मृगाल या कॉमन क्रैब की अगर हम लोग बात करें ये बॉटम फीडर होते हैं, ठीक है। आप देख रहे हैं लोकेशन, जैसे कतला था ये सरफेस पे खाया, रेहू था ये मिड में खाया, ठीक है। और जो मृगाल या कॉमन क्रैब होता है ये जो बॉटम है, जो तली हो गई पॉन्ड की, वहां पे जाके ये अपना खाना खाते हैं। तो तीनों का अपना खाना खाने का जगह अलग अलग हो गया, तो आपस में लड़ाई भी नहीं होगी और आराम से हम एक साथ एक ही पॉन्ड में इन तीनों फिशों का प्रोडक्शन ले सकते हैं, ठीक है। तो ये इसमें डिफरेंस हो जाता है, इसके कारण Composite Fish Culture यहाँ पे करना काफी आराम हो जाता है। उसके बाद ग्रास क्रैब की बात करें तो ग्रास क्रैब वीड्स पे, जो जंगली घास उसमें जो उग जाते हैं पॉन्ड्स में, उस पर वो डिपेंड होते हैं, उसको वो खाते हैं, ठीक है। तो ये चारों वैरायटी को हम एक साथ अगर हम पाल लें तो काफी अच्छा बेनिफिट होगा, चारों का हम लोग प्रोडक्शन ले सकते हैं। इस कारण पार्टिकुलर एक पार्टिकुलर एरिया में ज्यादा से ज्यादा फिश का प्रोडक्शन हम लोग ले सकते हैं। कभी कभी होता है कि राइस क्रॉप के साथ पैडी फील्ड में भी तो पानी लगा रहता है, उसमें भी हम लोग फिश का प्रोडक्शन करते हैं, तो राइस के साथ साथ फिश का भी प्रोडक्शन वहां पे हो जाता है। तो ये भी एक तरीका है, वहां से भी हम लोग फिश का प्रोडक्शन लेते हैं। अब हम लोग कुछ बात करते हैं problems with composite fish culture. जो Composite Fish Culture है, ठीक है, तो उसके साथ साथ क्या क्या प्रॉब्लम एसोसिएटेड हो जाते हैं।
मेनली प्रॉब्लम हो जाता है इसका जो मानसून सीजन होता है वो फिश ब्रीडिंग सीजन होता है, तो कोई उस समय फिश का ब्रीडिंग होती है, उसी समय पानी होती है, तो उसमें काफी प्रॉब्लम हो जाता है, हम लोग फिश का प्रोडक्शन ठीक से ले नहीं पाते हैं। दूसरा है availability of good quality of seed. यहाँ पे सीड का मतलब हो गया फिश के जो छोटे बच्चे होंगे जिसको हम डाल के फिर प्रोडक्शन लेते हैं, तो उसकी अवेलेबिलिटी सही से नहीं है, जिसके कारण Composite Fish Culture करना काफी प्रॉब्लम हो जाता है, इसमें काफी नुकसान भी हो जाता है कभी कभी। Thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।